हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि hdfc बैंक के नेट बैंकिंग के थ्रू किसी और को अगर आप पैसा भेजना चाहते हैं तो कैसे भेज सकते हैं। तो इसके लिए दो प्रोसेस होता है। सबसे पहले hdfc बैंक का इंटरनेट बैंकिंग में आपको beneficiary ऐड करना पड़ता है। जब आप beneficiary को ऐड करेंगे उसके बाद लगभग 24 घंटे के बाद उसका अप्रूवल हो जाता है, उसके बाद आप उस व्यक्ति को पैसे सेंड कर पाएंगे। तो आइए इस प्रोसेस को मैं आपको डिटेल्स में दिखाता हूँ कि कैसे आप लॉगिन करेंगे, beneficiary कैसे ऐड करेंगे और कैसे किसी को भी नेट बैंकिंग के थ्रू आप पैसे भेज पाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले अपने क्रोम ब्राउज़र पे टाइप करना है hdfc बैंक और hdfc बैंक की ऑफिशियल website पे आपको चले जाना है। वहाँ पे सिंपल आपको लॉगिन करना है। अब लॉगिन करने के लिए आपके पास यूज़र आईडी और पासवर्ड होगा तो सिंपल उसको डाल के आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन के बटन पे क्लिक करेंगे, नेट बैंकिंग के बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कस्टमर आईडी या फिर यूज़र आईडी डालने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे हम अपना यूज़र आईडी डालेंगे, उसके बाद कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पे हम अपना पासवर्ड डाल के लॉगिन के बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारा इंटरनेट बैंकिंग सक्सेसफुली यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। अब पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा फंड ट्रांसफ़र, तो सिंपल आपको इस वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ढेर सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ट्रांसफ़र विद इन द बैंक, और यहाँ पे दूसरे नंबर पे I M P S P to A instant transfer, उसके बाद यहाँ पे है ट्रांसफ़र टू अदर बैंक। तो हमें कौन सा ऑप्शन चूज़ करना है? मुझे ये वाला ऑप्शन को चूज़ करना है। क्यों? क्योंकि मुझे hdfc बैंक के थ्रू किसी और बैंक में पैसा ट्रांसफ़र करना है एन ई एफ टी के थ्रू, तो मैं सिंपल इस वाले ऑप्शन को चूज़ करूँगा। इससे पहले मुझे एक beneficiary ऐड करना पड़ेगा, तो वो कैसे करेंगे? सबसे पहले हम इधर आ जाएंगे और यहाँ पे आपको एक रिक्वेस्ट का ऑप्शन दिख रहा है, उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐड beneficiary. ये सबको करना पड़ेगा फर्स्ट टाइम, जिसको भी आप पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं पहले उनका डिटेल्स इसमें ऐड करना पड़ेगा, तब जाके आप पैसे को ट्रांसफ़र कर पाएंगे। तो यहाँ पे जैसे ही ऐड beneficiary पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ढेर कुछ ऑप्शंस आपको देखने को मिल रहा है, जैसे कि ट्रांसफ़र विद इन द बैंक. अगर मान लीजिए अगर आपका अकाउंट hdfc बैंक में और hdfc बैंक की किसी का अकाउंट में पैसा भेजना है तो इस वाले ऑप्शंस में आप beneficiary को ऐड कर सकते हैं। लेकिन मुझे चाहिए ट्रांसफ़र टू अदर बैंक, कोई और बैंक है जिसमें मैं N E F T, R T G S और आई एम पी एस के थ्रू पैसे भेज पाऊँ। तो सिंपल यहाँ पे जो गो का ऑप्शन है इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको उसका सारा डिटेल्स फिल करना है, जिसके भी अकाउंट में आपको पैसा भेजना है उसका यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर डालना है।
दोबारा आपको यहाँ पे नीचे अकाउंट नंबर डालना है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं beneficiary account number, beneficiary re enter beneficiary account number. तो दोबारा यहाँ पे आप डालेंगे। उसका सेविंग अकाउंट का टाइप आप यहाँ पे चूज़ कर लेंगे, जैसे कि सेविंग अकाउंट है या फिर कोई ओवरड्राफ्ट है या फिर कोई लोन अमाउंट है या फिर क्या है। तो यहाँ पे नॉर्मल जो सेविंग अकाउंट होता है वो है। उसके बाद यहाँ पे आईएफएससी कोड, बैंक का, हर एक बैंक का एक आईएफएससी कोड होता है जो आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। जैसे आप यहाँ पे डालेंगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली ये फैच कर लेगा और डिटेल्स आ जाएगा। अगर आपको नहीं पता है तो यहाँ पे क्लिक here करके आप आईएफएससी कोड भी पता लगा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे beneficiary नेम, अब जो beneficiary नेम है उसका यहाँ पे आप कुछ भी डाल सकते हैं, जो भी उसका नाम है आप पूछ के सिंपल सा डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे आप उसका ईमेल आईडी आप यहाँ पे सिंपल सा एंटर कर देंगे। तो इतना डिटेल्स आपको यहाँ पे फिल करने के बाद सिंपल आपको ऐड पे क्लिक करना है, तो आपका beneficiary ऐड हो जाएगा। और जो भी आपका beneficiary ऐड होगा उस beneficiary ऐड को एक्टिवेट होने के लिए मिनिमम आपको 24 घंटे का वेट करना पड़ेगा। 24 घंटे के बाद आप सक्सेसफुली उसमें पैसे ट्रांसफ़र कर पाएंगे। अब जो भी आप beneficiary वगैरह ऐड करेंगे उसको आप देखेंगे कहाँ पे, तो देखने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे इंक्वायरी वाले बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा view and delete list of beneficiary. तो सिंपल आपको इस वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप जैसे भी क्लिक करेंगे तो देखिए फिर से आपके सामने वो ऑप्शंस आ गया कि transfer within the bank, transfer to other bank. तो हमने यहाँ पे beneficiary किस में ऐड किया हुआ है, ट्रांसफ़र टू अदर बैंक। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो व्यू का ऑप्शन है उस पर क्लिक करेंगे। अब जैसे हमने व्यू पे ऑप्शंस पे क्लिक किया तो ये देखिए यहाँ पे beneficiary का पूरा डिटेल्स लिखा हुआ आ रहा है, जैसे कि उसका अकाउंट डिटेल्स है, सेविंग अकाउंट का टाइप है, आईएफएससी कोड है और beneficiary का नाम है। नाम अगर आप गलत भी डाल देंगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे सेविंग अकाउंट का नंबर और आईएफएससी कोड सही होना चाहिए। नाम अगर स्पेलिंग मिस्टेक्स वगैरह भी होगा तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ईमेल आईडी आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, अदरवाइज आप स्किप भी कर सकते हैं। जैसे कि इस केस में हमने नहीं डाला है तो यहाँ पे लिखा हुआ नहीं आ रहा है। और स्टेटस में आप देखेंगे तो यहाँ पे आ रहा है एनेबल्ड। इसका मतलब ये है कि अब मैं इस beneficiary को, मतलब इस सेविंग अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र कर सकता हूँ, जो कि अभी मैं आपको ट्रांसफ़र करके दिखाऊंगा। अगर इसमें आपको कोई एडिट करना है फिर से तो यहाँ पे आपको एडिट का भी ऑप्शन मिल जाता है, दोबारा इसमें कुछ भी चेंजेस कर सकते हैं। अब पैसा ट्रांसफ़र करने के लिए आपको क्या करना है, दोबारा आपको अकाउंट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है और फिर से आपको फंड ट्रांसफ़र वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे हमें चूज़ करना है transfer to other bank NEFT, क्योंकि मैंने इसमें ही अपना beneficiary ऐड किया हुआ है। तो यहाँ पे हम यहाँ पे सिंपल से गो के बटन पे क्लिक करेंगे। अब इस तरह से जैसे आप गो के बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने कुछ डिटेल्स देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे तीन स्टेप में ये कंप्लीट हो जाएगा प्रोसेस। सबसे पहले आप डिटेल्स को एंटर करेंगे, दूसरा कंफर्मेशन ट्रांजैक्शंस का आएगा और तीसरा एक्नॉलेजमेंट स्लिप आपको मिल जाएगा। तो चलिए एक डिटेल्स में फिल करना शुरू करता हूँ। यहाँ पे जो भी आपके बैंक अकाउंट में अमाउंट रहेगा वो आपको यहाँ पे दिखता रहेगा कितना आपके अकाउंट में बैलेंस है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है सेलेक्ट beneficiary, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ऑलरेडी मेरा ही नाम आ रहा है, दूसरा मेरा अकाउंट है। तो जैसे उसको चीज़ चूज़ करूँगा तो beneficiary IFSC code automatic आ गया, अकाउंट नंबर ऑटोमेटिक आ गया। कुछ भी यहाँ पे मुझे अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड डालने की ज़रूरत नहीं है। अब मुझे डालना पड़ेगा कितना अमाउंट में भेजना चाहता हूँ। तो फॉर एग्जांपल मैं हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे भेज के आपको बताता हूँ। उसके बाद यहाँ पे ट्रांसफ़र डिस्क्रिप्शन आ रहा है, तो सिंपल यहाँ पे मैं कुछ भी लिख देता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे पेड लिख दिया हूँ। उसके बाद यहाँ पे आ रहा है ट्रांसफ़र टाइप। ट्रांसफ़र टाइप में यहाँ पे तीन ऑप्शन है, ट्रांसफ़र now, schedule payment और तो इसका तीनों का मतलब क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। शेड्यूल पेमेंट का मतलब ये है कि आप शेड्यूल कर सकते हैं कि किस डेट को ये पेमेंट जाना चाहिए। जैसे कि अगर आपका काम करते होंगे तो आपको सैलरी वगैरह मिलता है तो एक तारीख को सैलरी आ जाता है, तो कोई भी आपको एक तारीख को पेमेंट नहीं भेजता है, पहले ही सेंड कर दिया जाता है, लेकिन वो आप पेमेंट आपका शेड्यूल रहता है। जब जैसे ही एक तारीख आता है आपके बैंक अकाउंट में वो दिखना शुरू हो जाता है, आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है। तो अभी तो फ़िलहाल मैं ट्रांसफ़र नाउ पे क्लिक करूँगा, क्योंकि अभी करंटली मुझे अगर चला जाता है जल्दी तो वो ईजिली दिख जाएगा, कोई भी शेड्यूल वगैरह नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पे आ रहा है कि fund transfer status to be send. उसके बाद यहाँ पे आप ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो स्टेटस होगा ट्रांसफ़र का जो, तो वो आप मोबाइल पे लेना चाहते हैं या फिर ईमेल पे लेना चाहते हैं। तो फॉर एग्जांपल मैं ईमेल पे लेना चाहता हूँ और यहाँ पे मैं अपना ईमेल आईडी एंटर कर दूँगा, जो भी आपका। तो इस तरह से इतना डिटेल्स फिल करने के बाद यहाँ पे आपको एक्सेप्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख रहा है कंटिन्यू, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए कंफर्मेशन पेज आ गया, यहाँ पे आप सारा डिटेल्स एक बार चेक कर सकते हैं कि बिल्कुल करेक्ट है या फिर नहीं है। वैसे करेक्ट ही है क्योंकि beneficiary वगैरह ऐड करने पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है। पहले ही सारा बैंक जो है वेरीफाई कर लेती है कि हाँ ये अकाउंट सही है, आप पैसे भेज सकते हैं। उसके बाद सिंपल यहाँ पे कंफर्म के बटन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही कंफर्म के बटन पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे ऑप्शंस मिलेगा कि आप ओटीपी किस पे लेना चाहते हैं, मोबाइल नंबर पे या फिर ईमेल आईडी पे। तो एक काम करता हूँ कि मोबाइल पे मैं टिक करता हूँ ताकि मोबाइल पे ही ओटीपी आ जाए। उसके बाद सिंपल मैं यहाँ पे नेक्स्ट करता हूँ तो यहाँ पे ओटीपी आएगा अभी मेरे मोबाइल पे, तो मैं यहाँ पे सिंपल से अपना ओटीपी एंटर कर दूँगा। तो ये देखिए ओटीपी आ चुका है, यहाँ पे ओटीपी हमने डाल दिया और इस तरह से कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखिए थर्ड पार्टी फंड ट्रांसफ़र, तो ये देखिए अभी सक्सेसफुली यहाँ पे पेमेंट जो है ट्रांसफ़र हो चुका है। तो कुछ इस तरह का यहाँ पे आपको देखने को, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे ये फंड ट्रांसफ़र हो चुका है। यहाँ पे आपको एक रेफरेंस नंबर भी दिया जाएगा, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये रहा रेफरेंस नंबर। आप इसको इसको स्क्रीनशॉट वगैरह करके रख सकते हैं। बाय the way पैसा अगर ट्रांसफ़र नहीं होता है तो इससे ईजिली ट्रैक किया जा सकता है।